क्या आप लोगं को मावलम है कि Google से हम लोग कोई भी image या picture डाउनलोड करके उसको अपने research article या research papers या YouTube के किसी video में use कर सकते हैं without any copyright strike और without any copyright problem अगर आपको यह पता नहीं है कि हम लोग कैसे यह कर सकते हैं आज मैंने यह video specially इसलिए बनाया है ताकि हम आप लोग को पता चले कि हम लोग कोई भी image जो Google में है उसको हम लोग कैसे differentiate कर सकते हैं कि वह with copyright है without copyright है मेरा नाप Dr.Astroff है I welcome you to my channel Science and Social Tube बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बताओं अगर आप हमारे चैनल पे नए है प्लीज सब्सक्राइब बटन दबाए और साथ में bell icon पे दबाए ताकि आप लोग उनको पहले notification पता चल जाए जब हम लोग कोई नए वीडियो चले कुण सी पिक्चर या कुण सी इमेज विद कॉपी राइट है विडाओट कॉपी राइट है चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं आज कुछ नया सीखते है तो सबसे पहले क्या करना है आपको अपना ब्रॉजर गूगल क्रोम खोलना है जो भी ब्रॉजर आप यूज़ कर रहे हैं अपने केम्पूटर पर या डेस्टॉप पर या मुबाइल पर मेरा ये ब्रॉजर ओपन हो रहा है अभी तो आपको www.google.com सर्च करना है तो यहां पर आगर हमें कोई भी इमेज जैसे मैंने कहा कि हमें इमेज देखना है कि वो इमेज के जिसमें copyright है कि नहीं है वो हमें कैसे पता चले सपोस्थ हम लोग कोई भी नाम यहां पर गूगल में डालों जिसका इमेज फाइंड आउड करना चाहते हैं चाहे वो डियने हो चाहे वो फीश हो चाहे वो कोई भी सेलिबरेटी का फिगर ही क्यों ना हो तो हम में वो स्पोस्थ लगई अडालता हूँ मैं तो आप क्लिक किजे कि यहां पर आप इमईज हम जाये का और इमेज में जाके यहां बिदान दे मीजिए यहांपे एकиком शन एक टूल करके उठोट्ट और चूल करके यहां पर आब देख रहे हूँ यहां पे एक कावशन है नीचे यह options, चार options आपके पास सामने आ रहा है, यह जो अभी search कर रहा था, यह without filter कर रहा था, यहां पे हम लोग filter इसको use कर रहा है, so पहला वाला जो option यहां पे आ रहा है, वो label for reusable modification, that means आप इसको use कर सकते हो, label कर सकते हो, but you have to do modification with that figure, okay, whether you want to include in the text in that, you want to crop with that, something you have to modify as per your convenience, जो दूसरा वाला है, वो label for reuse है, यहां पे directly आपको option दे गया है, आपको इसको use कर सकते हो, there is no problem with that, but जो यह दूर नीचे वाले दो है, label for non-commercial reuse with modification, यह non-commercial के लिए है, okay, non-commercial के लिए, आप इसको अपने YouTube के use में नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वो commercialize है, या आप किसी website पे इसको use नहीं कर सकते हो, आपने वो monetize किया है, Google के साथ, वहां पे use नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वो commercial में आ जाते हैं, और last वाला जो option वो सीधा है, label for non-commercial uses, यहां पे जो यह image है, इन image को आप यूज कर सकते हैं, आपने presentation में, आपने lectures में, जहां पे आपको commercial के चीज़े नहीं आ आ रही है, तो अगर मैं अभी suppose label for use करूंगा, मैं यह slip करूंगा, जो हमें चाहिए जो normally use कर चाहिए, चाहिए आपके research papers में, चाहिए आपके articles में, चाहिए आपके कहीं पे भी जगापे, यह YouTube की वीडियो उसमें भी, तो अगर हम लोग यहां पे देखेंगे, यहां पे इत है, suppose हम लोग इस figure पे click करेंगे, यह page भी open हो रहा है, तो अगर आप इस figure के नीचे के ऊपर नीचे जाएंगे, तो you can clearly see, यहां पे लिखा है, free for commercial use, no attoration is required, that means no lesson is required, आप commercial के लिए इसको यूज़ करना चाहते है, नौन कमर्शल के लिए यूज़ करते है, आप आराम से इस figure को यूज़ कहीं पे भी कर सकते है, हम लोग कोई और एक figure देखते हैं, Suppose यह figure है, Wikipedia का figure है, इस figure के ज़रा देखेंगे, क्योंकि mostly दो टाइप्स के license होते हैं, एक होता है common creator license, दूसरा होता है standard license, जो common creator license है वो आप यूज़ कर सकते हो, वो आप easy से use कर सकते हो, there is no problem, you can use anywhere, बट जो standard license है, उसके लिए आपको permission चाहे, उसके copyright आ जाते हैं, तो यहाँ पर आगर आप दोग देखोगे, इस figure को, जो यह figure है, इस figure में, ओके, यहाँ पर, the copyright holder of this work here, publisher is under the following lessons, okay, यह कलियर लिखा हुआ है, okay, permission is granted to the copy, distribute and modify this document under the terms of this GNU free document lessons versions, versions or any other, this free software foundations, okay, so, यहाँ पर लिखा है, permission is granted for the distribution or modify this document, and this, यहाँ पर इजे important, सब्सक्राइब यह important है, this file is licensed under the common creative, iterations, shares under this license, so, that means कि जो यह common creative version में आते है, इनको कुछ प्रॉब्लम नहीं, there is no problem in this case, आप कहीं पर भी इसको use कर सकते है, तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा आपको जो भी figure आपको चाहिए, जो भी figure आपको लेना चाहते हो, लेना चाहते हो, अपने यूज करना चाहते हो, अपने commercial के लिए या नौन कमर्शल के लिए, आपको यहाँ पे जो यह चार options दे गए है, गूगल ने जो हमें filter के चार options दे गए, इनको ध्यान से देखना होगा, क्योंकि यहाँ पे commercial, non-commercial की बात आती है, उससे सबसे आप अपने चीजों में इसको use कर सकते हैं, मुझे यकीन है कि मैंने अपने तरीके से 100% कूशिश किया कि आप कोई समझाने के लिए कि आप कैसे filter कर सकते हो, कैसे non-filters कर सकते हो, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लागा, प्लिस लाइक कीजिए, कोमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए, मिलते हैं अगले वीडियो म मुझे ये